हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम पढ़ेंगे general physical examination का topic number three, cyanosis. First of all ये cyanosis होता क्या है? cyanosis है bluish discoloration, bluish discoloration of skin and mucosa. ये ब्लूइश डिस्कलरेशन क्यों होता है? क्योंकि वहाँ पे डीऑक्सीजनेटेड हीमोग्लोबिन इकट्ठा हो जाता है। जब ये deoxygenated haemoglobin more than five gram पर डेसीलीटर हो जाता है या फिर इससे बढ़ जाता है तो हमें cyanosis देखने को मिलता है। जैसा कि अपने ये पिक्चर में भी दिखाई दे रहा है, टंग में ब्लूइश डिस्कलरेशन है तो पर्पलिश दिख रही है, लिप्स में भी दिखाई दे रहा है। अब साइट्स जहाँ पे हमें cyanosis चेक करना है, सबसे पहले आ गया ओरल म्यूकोजा, फिर आएगा टंग, फिर सारी कार्टिलेजेस, पिना, नोज कार्टिलेज। अब इस cyanosis के मेनली टू types है, एक हो गया सेंट्रल cyanosis और दूसरा हो गया पेरिफेरल cyanosis. जो कब होता है ये हम आगे देखते हैं। सबसे पहले cyanosis का पेशेंट आया, cyanosis का पेशेंट आया। अब हमें देखना है कि वार्म एक्सट्रीमिटीज़ है उसकी या कोल्ड एक्सट्रीमिटीज़ है, और टंग साइनोस्ड है या फिर टंग साइनोस्ड नहीं है। अगर टंग भी साइनोस्ड है विथ वार्म एक्सट्रीमिटीज़ तो ये हो जाएगा अपना सेंट्रल cyanosis, और कोल्ड एक्सट्रीमिटीज़ है और टंग इन्वॉल्व नहीं है तो पेरिफेरल होगा, क्योंकि टंग तक अभी नहीं पहुंचा। और कोल्ड एक्सट्रीमिटीज़ क्यों होंगी? क्योंकि ब्लड वहाँ पे कम पहुंच रहा है। ये सेंट्रल हम बाद में देखते हैं, पेरिफेरल में देखें तो पेरिफेरल में हमें देखना है कि ब्लड प्रेशर उसका लो है या ज़्यादा, ज़्यादा तो नहीं होगा या फिर नॉर्मल है। अगर ब्लड प्रेशर लो है तो वो हो सकता है कोल्ड एक्सपोजर। कोल्ड एक्सपोजर से क्या होगा? वासोकंस्ट्रिक्शन हो जाएगा, पेरिफेरल वासोकंस्ट्रिक्शन से ब्लड कम पहुंचेगा तो हमें cyanosis देखने को मिलेगा। फिर डायरिया, वॉमिटिंग वगैरह है, फ्लूइड लॉस हो गया है तो ब्लड वॉल्यूम ही कम हो जाएगा तो ब्लड कम पहुंचेगा, cyanosis देखने को मिलेगा। प्रीकार्डियल पेन, पर्सपिरेशन, ये सब सिम्टम्स हैं एमआई के। एमआई में क्या होगा? कोई थ्रोम्बस है तो वो ऑब्स्ट्रक्ट करेगा तो ब्लड वहाँ भी कम पहुँचेगा। अब ऐसा कुछ नहीं है, ब्लड प्रेशर हमारा नॉर्मल है तो उसमें देखते हैं। देख तो कहीं पे लोकल अगर आर्टीरियल कंस्ट्रिक्शन हो गया, ब्लड जा नहीं पा रहा, ऐसा कहाँ पे होता है? रेनॉड्स डिजीज, उसमें पेरिफेरल वाजोकंस्ट्रिक्शन देखने को मिलता है। और प्लेथोरिक फेस है तो पॉलीसाइथीमिया, पॉलीसाइथीमिया में क्या होता है? विस्कोसिटी बढ़ जाती है ब्लड की, तो उसका फ्लो कम हो जाता है। अब देखते हैं ओनली इन अपर लिम्स या लोअर लिम्स, पेरिफेरल भी नहीं है, सिर्फ लिम्स में दिखाई दे रहा है। तो सिर्फ अपर लिम्स में है तो क्या होगा? पीडीए, पीडीए मतलब पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस, जो एओर्टा और पल्मोनरी ट्रंक को ज्वाइन करता है। उसमें ब्लड फ्लो होता है लेफ्ट टू राइट, क्योंकि एओर्टा में प्रेशर पल्मोनरी ट्रंक से ज़्यादा होता है, तो लेफ्ट टू राइट शंट हो जा रहा है, तो एओर्टा में कम ब्लड बचेगा और पहुंचेगा भी कम, तो cyanosis देखने को मिलेगा अपर लिम्स में, क्योंकि एओर्टा एक्सिलरी ब्रांचेस देता है। फिर pre ductal coarctation of arteries, ये डक्ट से पहले ही कोआर्क्टेशन हो गया है, कंस्ट्रिक्शन हो गया है आर्टरी का, तभी भी अपर लिम्स में cyanosis देखने को मिलेगा। और लोअर लिम्ब में है तो PDA with reversal of shunt. Normally क्या होता है कि एओर्टा से पल्मोनरी ट्रंक में ब्लड चला जाता है जब डक्टस आर्टेरियोसस बंद नहीं होता तब। पर इसमें क्या होगा कि पल्मोनरी ट्रंक में प्रेशर इतना बढ़ जाएगा, पल्मोनरी हाइपरटेंशन के कारण हो सकता है, पल्मोनरी इडीमा के कारण हो सकता है, कि अब पल्मोनरी ट्रंक में से ब्लड जाएगा एओर्टा में, तो इससे क्या होगा, टोटल ब्लड वॉल्यूम कम हो जाएगा जो लंग्स में जा रहा है, क्योंकि एओर्टा में तो ब्लड जा रहा है तो अपर लिम्स में cyanosis नहीं दिखेगा, लेकिन लोअर लिम्स तो एक्सट्रीम एओर्टा से काफ़ी दूर है, तो उसमें हमें cyanosis देखने को मिलेगा। अब देखते हैं कोल्ड एक्सट्रीमिटीज़ है और टंग ब्लू हो गई है, तो ये है मिक्स्ड, क्योंकि कोल्ड एक्सट्रीमिटीज़ किसमें देखने को मिल रही थी? पेरिफेरल cyanosis में, और टंग भी ब्लू किसमें देखने को मिल रही थी? सेंट्रल cyanosis में। तो ये है मिक्स्ड टाइप ऑफ cyanosis. इसमें हमें देखना है कि डिस्पनिया जो है, डिस्पनिया मतलब सांस लेने में जो प्रॉब्लम हो रही है वो सडन है या प्रोग्रेसिव है। अगर सडन हो गई तो उसका क्या होगा diagnosis? Acute left ventricular failure. Left ventricular contract, ventricle contract ही नहीं कर पा रहा, तो ब्लड जा ही नहीं रहा है ऑर्टा में, तो cyanosis हो जाएगा और सडन डिस्पनिया होगा क्योंकि ओ टू सडनली कम हो जाएगा। और माइट्रल स्टेनोसिस, माइट्रल स्टेनोसिस में क्या होता है, जो अपना माइट्रल वाल्व है वो थोड़ा सा स्टेनोस हो जाता है, जो कि प्रोग्रेसिव उसका ल्यूमेन कम होता जाता है, तो इसमें डिस्पनिया में प्रोग्रेसिवली बढ़ता हुआ दिखाई देगा। अब देखते हैं कॉजेस ऑफ cyanosis. हम कॉजेस भी ऐसे अलग-अलग ही पढ़ेंगे, एक तो सेंट्रल cyanosis के और दूसरे पेरिफेरल cyanosis के। सबसे पहले पढ़ते हैं सेंट्रल cyanosis के। तो सेंट्रल cyanosis के मेनली तीन टाइप के कॉज है, एक कार्डियक, एक पल्मोनरी और एनवायरमेंटल। कार्डियक कॉजेस में क्या आ जाएगा, हमने अभी देखा कि लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर है, कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो पा रहा, या फिर कंजेस्टिव हार्ट फेलियर है, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर हो गया, या फिर कोई कंजेनिटल डिजीज है, कंजेनिटल हार्ट डिजीज है, उसमें भी सेंट्रल cyanosis देखने को मिलता है। अब दूसरा आ गया पल्मोनरी कॉजेस। पल्मोनरी कॉजेस में क्या होगा कि जब लंग्स ही उसमें ओ टू कंप्ली-, ओ टू नहीं डाल पा रहे हीमोग्लोबिन में, तो पल्मोनरी कॉजेस में सीओपीडी आ जाएगा, फिर कोलैप्स है, फाइब्रोसिस हो गया है लंग का, तो वो आ जाएगा, पल्मोनरी डिस्ट्रक्शन हो गया है वो आ जाएगा। अब आ गया एनवायरमेंटल कॉजेस। एनवायरमेंटल कॉजेस में क्या होगा कि हम बहुत हाई अल्टीट्यूड पे चले गए, हम माउंटेन पे चले गए, वहाँ ओ टू सेचुरेशन ही कम है, तो cyanosis होना ही है क्योंकि ओ टू नहीं मिल रहा और अपना डीऑक्सी हीमोग्लोबिन अपना फाइव ग्राम पर डेसीलीटर से बढ़ जाएगा। तो ये आ गया एनवायरमेंटल कॉजेस। तो ये थे सेंट्रल cyanosis के कॉजेस जिसमें कार्डियक, पल्मोनरी, एनवायरमेंटल है। कार्डियक में left ventricular failure, congenital defect, congestive heart failure, pulmonary में COPD, fibrosis, destruction of lungs, ये लिखेंगे। और एनवायरमेंटल में high altitude due to lower pressure of, lower partial pressure of oxygen. और दूसरे हैं पेरिफेरल cyanosis के कॉजेस। अब पेरिफेरल cyanosis के कॉजेस में आ जाएंगे, एक होगा वास्कुलर और एक हो गए एनवायरमेंटल। वास्कुलर में क्या आएगा तो अपना रेनॉड फिनोमेना, रेनॉड फिनोमेना में क्या होता है, पेरिफेरल जो एक्सट्रीमिटीज़ के ब्लड वेसल्स होते हैं उसका उसका कंस्ट्रिक्शन हो जाता है तो ब्लड कम पहुँचता है। फिर विस्कोसिटी बढ़ गई ब्लड की, पॉलीसाइथेमिया वेरा है उसमें विस्कोसिटी बढ़ जाएगी तो ब्लड फ्लो कम हो जाएगा। ये सब आ जाएँगे वास्कुलर में। और एनवायरमेंटल, एनवायरमेंटल में क्या होगा, कोल्ड एक्सपोजर, कोई एक पार्ट है, कोई एक एक्सट्रीमिटी को तुमने बहुत ज़्यादा कोल्ड से एक्सपोज कर दिया तो उसमें क्या देखने को मिलेगा, वाजो कंस्ट्रिक्शन। और ये वाजो कंस्ट्रिक्शन के कारण वहाँ पे पेरिफेरल cyanosis देखने को मिलेगा, पेरिफेरल cyanosis. और एक टाइप है मिक्स्ड cyanosis, जो हमने देखा जिसमें सेंट्रल भी होता है, सेंट्रल के भी फीचर्स आएँगे और पेरिफेरल के भी फीचर्स आएँगे। और ये मिक्स्ड टाइप ऑफ cyanosis में हम याद रखेंगे माइट्रल स्टेनोसिस, माइट्रल स्टेनोसिस। ये अपना एट्रियम हो गया, ये वेंट्रिकल हो गया, लेफ्ट एट्रियम लेफ्ट वेंट्रिकल, ये अपना हो गया माइट्रल वाल्व। इसका अगर स्टेनोसिस है तो क्या होगा, लेफ्ट एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, इसमें वेंट्रिकल में फिलिंग करने की कोशिश कर रहा है पर कंप्लीट फिलिंग नहीं हो रही, तो बाद में हो जाएगा लेफ्ट एट्रियम का फेलियर। और पेरिफेरल में एओर्टा में तो ब्लड कम ही जा रहा है तो पेरिफेरल हो जाएगा वाजो कंस्ट्रिक्शन, क्योंकि ब्लड प्रेशर ही कम है तो पेरिफेरल वाजो कंस्ट्रिक्शन हो जाएगा, जो कॉज है पेरिफेरल cyanosis के। और क्योंकि लेफ्ट एट्रिया में भी फेलियर है तो ये हो गया सेंट्रल cyanosis का कॉज। ऐसे मिक्स्ड cyanosis हमें देखने को मिलेगा माइट्रल स्टेनोसिस में। अब देखते हैं ये सेंट्रल और पेरिफेरल cyanosis में डिफरेंस क्या है। सेंट्रल cyanosis और पेरिफेरल cyanosis में एक दो तीन चार पाँच छः, छः टाइप के डिफरेंस है। एक हो गए मैकेनिज्म में। सेंट्रल cyanosis है उसमें क्या होगा कि आर्टरी जो है उसमें ब्लड तो है लेकिन ऑक्सीजन का सेचुरेशन जो है वो कम हो जाएगा, और पेरिफेरल cyanosis में ब्लड फ्लो ही कम हो जाएगा।
फिर साइड सेंट्रल cyanosis में कहाँ दिखेगा? Tongue, lips, cheeks, skin and mucous membrane, skin and mucosa. पर सेंट्रल में देखते हैं, मतलब लिप्स, टंग, और पेरिफेरल में सिर्फ स्किन में दिखेगा क्योंकि लोकलाइज्ड होगा कहीं कहीं पे, इसलिए सिर्फ स्किन में देखते हैं इसको। सेंट्रल cyanosis जो होगा उसमें ब्लड फ्लो तो है, तो बॉडी की जो वार्मनेस होगी वो बनी रहेगी, तो ये वार्म होगा। पर पेरिफेरल cyanosis है उसमें ब्लड फ्लो ही कम पहुँच रहा है, तो बॉडी वार्म नहीं होगा, कोल्ड हो जाएगा। पेरिफेरल cyanosis में कोल्डनेस देखने को मिलेगी। फिर clubbing and polycythaemia vera central cyanosis के साथ एसोसिएटेड होते हैं, पर पेरिफेरल cyanosis के साथ एसोसिएटेड नहीं होते, क्योंकि पेरिफेरल cyanosis तो किस वजह से हो सकता है? ऑब्स्ट्रक्शन या किसी लोकलाइज्ड कोज के कारण होता है। क्लबिंग, पॉलीसाइथेमिया वेरा, उसमें विस्कोसिटी बढ़ जाएगी तो पूरे ही बॉडी में ब्लड फ्लो कम हो जाएगा, इसलिए क्लबिंग और पॉलीसाइथेमिया वेरा सेंट्रल के साथ एसोसिएटेड होते हैं, पेरिफेरल के साथ नहीं होते। अब देखते हैं लोकल हीट। लोकल हीट मतलब क्या है कि अगर हम ये साइनोस्ड पार्ट है उसको अब लोकल हीट देते हैं तो उसका क्या होगा? सेंट्रल cyanosis ऐसा रिमेन सेम, सेंट्रल cyanosis में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि उसमें ब्लड फ्लो तो ज़्यादा ही है, उसमें ऑक्सीजनेशन कम है। पर जो पेरिफेरल cyanosis है उसमें हो सकता है वाजो कंस्ट्रिक्शन हो गया हो, तो हम अगर हीट देंगे तो वाजो डायलेशन हो जाएगा और वाजो डायलेशन के कारण ब्लड फ्लो बढ़ जाएगा, जिससे cyanosis चला जाएगा, तो cyanosis abolished. और दूसरा मेजर है ब्रीदिंग प्योर O2। अब प्योर O2 अगर हम इनहेल करवाएँगे तो सेंट्रल cyanosis में क्या कमी थी? PO2 ही कम था, तो वो हमारा रिलीव हो जाएगा, तो cyanosis इसमें डिक्रीज होगा। पर पेरिफेरल cyanosis में ब्लड में ऑक्सीजन तो था लेकिन ब्लड फ्लो ही कम था, वाजो कंस्ट्रिक्शन है, तो ये ऑक्सीजन देने पर भी सेम रहेगा, तो रिमेन सेम। अब हम पहले से एक बार रिवाइज कर लेते हैं।
cyanosis जिसमें deoxygenated haemoglobin more than five gram per decilitre होता है। Sites oral mucosa, tongue, cartilages में तो रेयरली देखते हैं। Skin and mucosa, bluish discolouration of skin and mucosa. Types होते हैं सेंट्रल, पेरिफेरल और इसमें एक और है मिक्स्ड। ये हमने देखा था cyanosis वार्म है तो वार्म एक्सट्रीमिटीज़ है तो सेंट्रल होगा, कोल्ड एक्सट्रीमिटीज़ है तो पेरिफेरल होगा। अपर एंड लोअर लिम्ब में पीडीए के कारण हो सकता है और मिक्स्ड में कोल्ड एक्सट्रीमिटीज़ भी होगी और ब्लू टंग होगी, दोनों के फीचर्स साथ में दिखाई देंगे। कॉजेस सेंट्रल में हो जाएंगे cardiac causes, pulmonary causes and environmental causes, और पेरिफेरल में हो जाएंगे वास्कुलर और एनवायरमेंटल कॉजेस। अब मिक्स cyanosis का एक कॉज है माइट्रल स्टेनोसिस, क्योंकि उसमें लेफ्ट एट्रियम का फेलियर हो जाता है, पेरिफेरल वाजोकंस्ट्रिक्शन हो जाएगा। अब देख देखें हमने सेंट्रल cyanosis और पेरिफेरल cyanosis में डिफरेंस क्या है, तो PO2 कम होने से सेंट्रल होता है, ब्लड फ्लो कम होने से पेरिफेरल होता है। पेरिफेरल सिर्फ स्किन में दिखाई देता है, सेंट्रल स्किन एंड म्यूकोसा दोनों में दिखाई देता है। टेम्परेचर सेंट्रल में वार्म रहता है, पेरिफेरल में कोल्ड हो जाता है। क्लबिंग पीसीवी सेंट्रल के साथ एसोसिएटेड होता है, पेरिफेरल के साथ नहीं होता। लोकल हीट देने से सेंट्रल cyanosis तो सेम ही रहता है पर पेरिफेरल चला जाता है, और ऑक्सीजन ब्रीथ करवाने से सेंट्रल cyanosis डिक्रीज होता है बट पेरिफेरल सेम ही रहता है। तो ये था अपना cyanosis general physical examination का topic number three. I hope आप सबको समझ में आ गया होगा। Thank you, thank you so much.